हम बात कर रहे हैं टेररिजम पर और यह सिलसले में हमारी दूसरी वीडियो है पहले वीडियो में हमने डिसकस किया था कि वो कौन सी वज़वात हैं जिनके बिना के उपर किसी भी स्टेट में टेररिजम पनप सकता है आज हमें बात करनी है इंटरनाशनल सेनारियो में जो टे इसलिए क्योंकि इस मामले की पेचीद की को मद नज़र रखते हुए हम कुछ चीज़ों को आपके सामने पेच करना बहुत जरूरी समझते हैं और आगे की मज़ीद कुफटगू में इन बातों का जहिन नशीन रहना बहुत जरूरी है पहला ये किसी भी इनसान के अच्छे या बुरे होने का सही फैसला इस बात का सही फैसला कि कोई भी इनसान से अच्छा है बुरा है सही है या गलत है उसके कंड़क्ट और उसके अमल के उपर ही किया जा सकता है ये देखकर नहीं हो सकता है कि वो किस रिलिजन को बिलॉंग कर इसी तरह जब जो कंट्रीज हैं वो चाहे सेकिलर कंट्रीज हों अपने आपको सेकिलर कहती हो या अपने आपको किसी खास रिलिजन को अपना नाच्टल रिलिजन बताती हो वो महस इस सही या घलत नहीं हो जाती बलके वो कंट्रीज जो हैं वो सही है या घलत हैं उनके पॉलिसी जो है वो आदलाना वो मुनसफाना नहीं है तो वो सही नहीं है और इसी तरह तीसरी बाद जो हम कहना चाहते हैं वो ये कि किसी भी इस सरजमीन के उपर किसी भी religion के followers को तीन categories में divide किया जा सकता है जी हां मेरे कहने का मतलब है कि इस सरजमीन पर जितने भी religion हैं कहीं भी हो चाहे वो उनको उनके followers को roughly तीन categories में divide किया जा सकता है पहली category उन लोगों की है जिनकी views justified होती है जिनको कोई emotionally exploit नहीं कर सकता है वो सही को सही और गलत को गलत समझते हैं बहुत से ऐसे होते हैं जिनको ये जिनके पास ये जसारत भी होती है कि वो सही को support करते हैं और गल गलत को condemn करें लेकिन कम से कम उनमें ये सलाहियत मौजूद होती है कि वो सही को सही बात को सही और गलत को गलत समझते हैं दूसरी category में वो लोग आते हैं जो extremist होते हैं extremist से हमारी मुराद ये है कि वो लोग जिनका दूसरों से behavior अंदाज और उनका जो treatment है वो महस इस बना के उपर बदल जाता है कि सामने वाला किसी और religion ये किसी और ideology को belong करता है तीसरे वो लोग हैं तीसरी category उन लोगों की है कि जो जिनकी अपनी कोई view होती ही नहीं है उनकी अपनी कोई views नहीं होती है बलके वो जिनके under influence होते हैं उनकी views को follow करते हैं अब भले ही जिसके वो under influence हैं वो अगर जिस्टिफाइड views रखने वाला है तो तो ठीक है लेकिन अगर कहीं वो extremist है तो पर अल्ला ही मालिक है अब हम बात करते हैं international terrorism पर international level के उपर उस terrorism की जिसने इसलाम की image को damage किया और ऐसे अफसोसनाख हाला पैदा किये कि worldwide मुसल्मानों को सामने आकर ये बात कहनी प का टर्रिरिजम से कोई तालुक नहीं है और हम भी यहां पर ये बात कहना चाहते हैं और हम अपनी बात को कहने के लिए इस قرآن करीम के पाच्वे सूरे की आठवी आयत का तर्जमा आपके सामने पेश करना चाहते हैं तर्जमा है एए एमान वालों अल्लह के लिए खयाम कर करने वाले बनो और इनसाफ के साथ गवाही देने वाले बनो और किसी कौम की अदावत तुमें इस बात पर आमादा ना कर दे के इनसाफ को तर्ट कर दो इनसाफ करो कि यही तक्वे से खरीब तर है और अल्लह का तक्वा अक्तियार करो बेशक अल्लह बाखबर है तुमारे ये बात इस आयत में साफ साफ इनसाफ करने की बात कही गई है इनसाफ को तक्वे से गरीब तर बताया गया है और इनसाफ और इस बात की ताकीद भी की गई है कि कहीं किसी कौम की अदावत तुमको इस बात पर न ले आए कि तुम इनसाफ को तर्क कर दो तो इस आयत के बिना पर ही सीधे सीधे इस बात का डिनायल हो जाता है कि इसलाम का किसी भी तरीके से टेरिरिजम से कोई वास्ता है क्योंकि टेरिरिजम जो है वो जल्म के बिना पर होता है तशद्दूत के बिना के उपर होता है और यहां इनसाफ करने की बात कही जा रही है उसके साथ भी इनसाफ करने की बात की जा रही है जो आपका दुश्मन है जिससे आप बोगज रखते हैं जिससे आपको अदावत है तो अब हम बात करते हैं कि कैसे आखिर क्या हुआ इंटरनेशनल सिनारियो में आखिर लेवल के ओपर क्या हुआ जो इस तरीखे का टेरिरिजम पैदा हुआ और इसको इसलाम से जोड़ा गया तो मेरे जहन मेंगी जब मैं क pornे परती ती और जिस वकर देखती थी मैं टी वी की ओपर जो इस पर जब जो एक हूर की और देशत की जो खबर आते ही थी तो देखकर के मेरे जहनेंगी बहुत सारे स्वाल पसक्राइब च्राह इसा चाहुआ तो जवाब मिला आज काफी हद तक जवाब मिला इस किताब में इस किताब को आद देख सकते हैं इसका नाम है Empire of Fair Inside the Islamic State और ये किताब जहें वो एंड्रियू होसकिन की लिखी किताब है जो के BBC के एक सीनियर करिस्पॉंडेंट है जोनोंने खुद कई जगां के उपर रिपोर्टिंग की है मौजूद रहकर की और उनको One Media Award भी मिल चुका है तो इस किताब में बहुत ही हैरतंगेज कुछ खुलासे हैं जो के मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ लेकिन उससे पहले मैं एक चीज और इसकी जो बैक्राउंड है उसका जिकर कर देना जरूरी समझती हूँ और उस बैक्राउंड की जो मेरी जो सूर्स अफ इंफर्मेशन है वो है UN की वेबसाइट वहां से मैंने इस एंफर्मेशन को लिया है कि जो असामा बं लादेन है इस जब चीजों के शुरॉवात होती है अफगान वॉर से कि उसामा बिन लादेन जो है वो उसने अफगान वार में पार्टिसिपेट किया था अफगानस्तान में जब सोवियत यूनियन की फोजें जो है वहाँ पर ठैरी हुई थी उस वक्त उस जगहां पर उसमा बिन लादेन जहें वो उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए गया था उन सोवियत यूनियन की फोजों को वहां से हटाने के लिए और उस वक्त उसको सपोर्ट हासल था साओधी अरेबिया का और अमेरिका का और जब वो जब सोवियत यूनियन के फोजोंचे वहां चली गयी और जब वो सजोदी अरेबिया वापस लौटा तो उसको जहाँ वो सजोदी अरेबिया ने और उसको अमेरिका ने उसको फ्रीडम फाइटर कहा गया था और सम्माosition के बाद वो इन ही लोगों के अगेंस्ट हो गया उसको लगा कि यही लोग करप्ठ हैं तो उसने इन के अगेंस्ट बोलना चुरू किया जब इन इन ही के अगेंस्ट बोलना चुरू किया तो वहाँ से उसका passport जबत कर लिया गया और उसको निकाल दिया गया और उसकी family को कुछ जुर्माना भी early कुछ वहां रहने का कुछ बाढ़ा गया था तो वो वहाँ से जब वो वापस अवगानिस्तान की तरफ आया और उसने वहाँ पे अल-काइदा की शुरुआत की और उसने वहाँ से युएस की अमबैसीज जो डिफरेंट उसमें कंट्रीज में थी और जो युएस की जो फॉजें थी उनको अपना निशाना उनको टार्गेट करना उसने शुरू किया और वो इस चीज़ को भी जिहाद कह रहा था उसमा में लादेन के लिए पहली वारी लडाई भी जिहाद थी ये लडाई भी जिहाद थी लेकिन जब वो पहली वारी लडाई लडा था तो उसको freedom fighter कहा जा रहा था और अब जब उसने इस जंग की शुरुआत की तो वो most wanted terrorist हो गया अब बात करते हैं अब आते हैं हम इस किताब के उपर लेकिन क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबा हो गया है इसलिए इस बात का जिक्रच है वो हम अपने तीसरे वीडियो में करेंगे